रिवीजन एवरीथिंग में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे आप लोग? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, इसके पहले भारतीय संविधान में हमने अनुच्छेद 123 तक देखा हुआ है, जहाँ पे राष्ट्रपति जी के जो अध्यादेश लाया करते हैं उसकी चर्चा की हुई थी। उसके अलावा संसद की कार्यवाही के बारे में पढ़ा हुआ है। तो आज हम देखेंगे अनुच्छेद 124। देखिए, अनुच्छेद 124 से अनुच्छेद 143 तक सर्वोच्च न्यायालय की चर्चा की गई है कि उनको कौन सी शक्तियाँ प्रदान की गई हैं या फिर वो उनकी क्या कार्यवाही होगी, उसके बारे में चर्चा की गई है। तो चलिए हम सबसे पहले पढ़ते हैं अनुच्छेद 124। देखिए, अनुच्छेद 124 में सुप्रीम कोर्ट के गठन की चर्चा की गई है। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में कुल 34 जज होते हैं, जिनमें से एक सीजेआई होता है। यानी कि देखिए, जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है जो कि दिल्ली में है, उसमें कुल 34 जज है, जिनमें 23 नॉर्मल जज और एक सीजेआई है, यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया। ठीक है, यानी 33 जज एक सीजेआई, टोटल 34 जज होंगे। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के जज बनने के लिए हाई कोर्ट में 10 साल वकील या 5 साल जज होना चाहिए। साथ ही राष्ट्रपति के नज़र में कानून का अच्छा जानकार होना चाहिए। यानी कि अगर किसी व्यक्ति को सुप्रीम कोर्ट का जज बनना है तो उसके लिए दो योग्यता की गई है, या तो आप 10 साल तक किसी हाई कोर्ट में आपने वकालत की हो या फिर 5 साल तक किसी हाई कोर्ट में आप जज बन के रहे हो। इसके अलावा जो अगली शर्त है वो ये है कि आप राष्ट्रपति जी के नज़र में अच्छे जानकार होने चाहिए कानून के। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में जजों की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। जज की नियुक्ति के समय राष्ट्रपति सीजेआई से सलाह लेते हैं। यानी कि अगर किसी व्यक्ति को सुप्रीम कोर्ट का जज बनना है तो उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति जी करते हैं। यानी राष्ट्र जजों की नियुक्ति कौन करता है सुप्रीम कोर्ट? तो राष्ट्रपति जी करते हैं। लेकिन अब बताइए, राष्ट्रपति जी को थोड़ी ना पता है कि कौन सा जज या कौन सा वकील अच्छा है जिनको सर्वोच्च न्यायालय का जज बनाना चाहिए। इसीलिए वो सीजेआई से सलाह लेते हैं और सीजेआई से सलाह लेने के बाद सुप्रीम कोर्ट के जजों की नियुक्ति करते हैं। ठीक है, फिर है मुख्य न्यायाधीश यानी सीजेआई की नियुक्ति के समय राष्ट्रपति कोलोजियम से सलाह लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट के पाँच वरिष्ठ जजों को कोलोजियम कहते हैं। यानी कि देखिए, अगर मान लीजिए कि अभी तक जो हमने पढ़ा था वो सुप्रीम कोर्ट के जजों की नियुक्ति थी, लेकिन अब मान लीजिए कि सीजेआई की नियुक्ति कैसे की जाएगी। लेकिन अब अगर सीजेआई की नियुक्ति करनी है तो कैसे की जाएगी? तो देखिए, सुप्रीम कोर्ट में जो सबसे वरिष्ठ पाँच जज होंगे, वरिष्ठ से तात्पर्य जो एज में ज़्यादा होंगे, क्योंकि अगर एज में ज़्यादा है तो जाहिर सी बात है कि उनको अनुभव भी बहुत होगा। तो उन्हीं पाँच जो वरिष्ठ जज होंगे उनको कोलोजियम बोला जाएगा और उन्हीं की सिफारिश पर किसी सीजेआई की नियुक्ति की जाएगी। ठीक है, तो ये था अनुच्छेद 124।
अब पढ़ते हैं अनुच्छेद 125। इसमें क्या कहा गया है? जजों का वेतन, यानी अनुच्छेद 125 में जजों के वेतन की चर्चा की गई है। देखिए, जजों को संचित निधि से वेतन दिया जाता है, इसमें कटौती नहीं की जा सकती है। मुख्य न्यायाधीश को दो लाख अस्सी हजार तथा अन्य न्यायाधीशों को दो लाख पचास हजार दिया जाता है, उनका वेतन है। यानी कि जो सी जे आई होंगे उनका वेतन दो लाख अस्सी हजार होगा और जो अन्य न्यायाधीश होंगे उनका ढाई लाख यानी दो लाख पचास हजार उनका वेतन होगा। और जजों को जो वेतन दिया जाएगा वो देश की संचित निधि से दी जाएगी, जिसमें कोई कटौती नहीं की जाती। देश की कोई भी स्थिति हो, चाहे आपातकाल लगा हो, कुछ भी हो, जजों का वेतन फिक्स है, उनके वेतन में कटौती नहीं की जाएगी। फिर है अनुच्छेद 126। जब मुख्य न्यायाधीश अनुपस्थित रहता है तो 33 जजों में से ही एक को अस्थायी मुख्य न्यायाधीश बना दिया जाता है, जिसे कार्यकारी मुख्य न्यायाधीश कहते हैं। इसके वेतन, भत्ते तथा शक्तियां मुख्य न्यायाधीश के ही बराबर रहती है। देखिए, हमारे जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें एक सीजेआई का होना तो ज़रूरी ही है और रहते भी हैं, लेकिन मान लीजिए किसी कारणवश सीजेआई अनुपस्थित हैं, उनको कोई काम आ गया, वो अनुपस्थित हैं, तो उस कंडीशन में जो 33 जज होंगे सुप्रीम कोर्ट के, उनमें जो सबसे वरिष्ठ जज होंगे उनको सीजेआई नियुक्त किया जाएगा और उनको जो पैसा दिया जाएगा, जो भत्ता दिया जाएगा, वो मुख्य न्यायाधीश के हिसाब से ही दिया जाएगा। अब पूछेंगे ये कैसे? मान लीजिए कि एक जज साहब जो हैं, जो सीजेआई हैं, उनके एक महीने का वेतन दो लाख अस्सी हज़ार है, है ना, यानी तीस दिन का वेतन दो लाख अस्सी हज़ार है। तो जो कुछ समय के लिए मुख्य न्यायाधीश बनेंगे उनको दिन के हिसाब से डिवाइड करके भाग दे के उनको उसी हिसाब से वेतन और भत्ता दे दिया जाएगा। यानी अनुच्छेद 124 में अस्थायी मुख्य न्यायाधीश की चर्चा है, यानी टेम्परेरी सीजेआई, ठीक है। फिर है अनुच्छेद 127, जिसमें ad hoc judge या तदर्थ न्यायाधीश की चर्चा की गई है। अब इसका क्या मतलब होता है? देखिए, इसका अर्थ होता है इस उद्देश्य के लिए तदर्थ न्यायाधीश को तब बुलाया जाता है जब सुप्रीम कोर्ट में जजों की संख्या की कमी हो जाए। मान लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट में चौंतीस जज है सीजेआई को मिलाकर, उन सब में किसी न किसी को कोई काम आ गया है और वहाँ पर जजों की संख्या कम हो गई है, तो उस समय तदर्थ न्यायाधीश यानी ad hoc judge बुलाए जाते हैं। तदर्थ न्यायाधीश को लाने की सिफारिश सीजेआई करते हैं। इस सिफारिश के आधार पर राष्ट्रपति 25 हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश से सलाह लेकर ad hoc judge की नियुक्ति करते हैं। इसकी शक्ति सुप्रीम कोर्ट के बराबर होती है, किंतु यह अस्थायी होता है। देखिए, जो सुप्रीम कोर्ट है वहाँ पे जजों की संख्या की कमी हो गई है। तो अब जो देश के 25 हाई कोर्ट हैं वहाँ से कुछ जजों को बुलाया जाएगा और कुछ समय के लिए उनको सुप्रीम कोर्ट का जज बनाया जाएगा और इनकी जो शक्तियाँ होगी वो सुप्रीम कोर्ट के बराबर होगी। यानी अनुच्छेद 127 में टेम्परोरी जज की चर्चा की गई है। देखिए 126 जो है वहाँ पे टेम्परोरी सीजेआई की चर्चा हुई है, जो 127 है यहाँ पे टेम्परोरी जज की चर्चा की गई है, ठीक है। फिर है अनुच्छेद 128। अब इसमें क्या कहा गया है, जब तदर्थ न्यायाधीश उपलब्ध नहीं हो हो पाते तो सेवानिवृत्त जज को लाया जाता है। देखिए हमारे देश में कुल 25 हाई कोर्ट हैं, लेकिन सभी हाई कोर्ट के पास उतने ही केस भी तो हैं, सबको काम है अपना अपना। इसी चक्कर में मान लीजिए कि अगर ad hoc judge नहीं मिल पाए, 25 हाई कोर्टों ने मना कर दिया कि नहीं भैया हम दे ही नहीं पाएँगे आपको जज, तो उस समय जो रिटायर जज हो चुके रहते हैं उनको बुलाया जाता है, क्योंकि मुकदमे भी तो उसी हिसाब से चल रहे हैं ना। तो जो सेवानिवृत्त यानी रिटायर हो चुके हैं उन जज को बुलाया जाता है कुछ समय के लिए। तो अनुच्छेद 128 में सेवानिवृत्त जज को लाया जाता है, यानी जो सेवानिवृत्त जज हो चुके हैं उनको बुलाया जाता है कुछ समय के लिए, ठीक है। फिर है अनुच्छेद एक सौ उनतीस, इसमें क्या कहा गया है, एससी अभिलेख यानी सुप्रीम कोर्ट के अभिलेख या नज़ीर का कार्य करती है, अर्थात सुप्रीम कोर्ट का निर्णय किसी अन्य मुकदमे में भी उदाहरण के रूप में प्रस्तुत किया जाता है ताकि न्याय जल्दी मिल जाए। इसमें कहने का क्या अर्थ है कि मान लीजिए सुप्रीम कोर्ट में कोई केस चल रहा है तो जज साहब ने उस केस पर जो निर्णय लिया है, मान लीजिए कि अगर एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए अगर कोई चोरी का केस चल रहा है कि किसी ने आ, किसी के पैसे चुरा लिए, ठीक है, तो उस समय जज साहब जो उस चोरी के केस में निर्णय देंगे वो लिख लिया जाएगा कि इस केस में जज साहब ने ये निर्णय दिया हुआ है। फिर नेक्स्ट टाइम जब चोरी का रिलेटेड कोई मामला आएगा तो जो पुराना वाला केस है उसी को दिखा दिया जाएगा कि देखिए काम भी वही है, चोरी भी वही की हुई है और जज साहब ने उस समय पर ये फैसला सुनाया हुआ था, इसी आधार पे आप इन्हें ये फैसला दे दीजिए, फैसला सुना दीजिए। इससे क्या होता है कि बहुत समय जो लगता है मुकदमे में वो उस समय खिंचता नहीं है, उसी मुकदमे का जो रिज़ल्ट आया होता है, जो उस समय रिज़ल्ट दिया गया रहता है, वही सेम टू सेम फैसला इसको भी दे दिया जाता है, ठीक है। यानी कि जो अभिलेख लिखे गए होते हैं उसी के आधार पर न्याय कर दिया जाता है, ठीक है। जैसे कि एक और एग्जांपल समझ लीजिए कि मान लीजिए हम लोग कॉलेज में हैं, ठीक है, अगर हम मान लीजिए अपना उदाहरण हम दें तो मान लीजिए मैं कॉलेज गई और वहाँ पे हम अपना आई कार्ड नहीं लेके गए, <laughs> तो वहाँ पे जज साहब मान लीजिए सुना दिए कि हमको फांसी दे दी जाए क्योंकि आप आई कार्ड लेके नहीं गए हैं। और जब जज साहब ने ये मुकदमा, ये फैसला <laughs> सुनाया तो उस समय वो बात नोटिस करके रख ली जाएगी। और फिर नेक्स्ट टाइम जब भी कोई बच्चा अपने कॉलेज में आई कार्ड लेके नहीं जाएगा, उसको भी फांसी दे दी जाएगी। क्योंकि जो जुर्म मैंने किया है, आई कार्ड हम भी लेके नहीं गए थे, हमको भी फांसी हुई। तो जो और बच्चे आई कार्ड लेके नहीं जाएँगे, उनको भी फांसी दे दी जाएगी। हालाँकि देंगे नहीं, सिर्फ़ एक एग्ज़ाम्पल था कि पुराने केस के आधार पर ही अगर वही केस सेम टू सेम एक बार दोबारा कहीं घटित हुआ है वही घटना तो पुराने जो रिज़ल्ट दिया गया रहता है, जो पुराना फैसला सुनाया गया रहता है, उसी हिसाब से नए वाले केस में भी फैसला सुना दिया जाता है। तो ये था अनुच्छेद एक सौ उनतीस। तो जजों की और भी शक्तियाँ हैं जिनके बारे में हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.